हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Lisa and welcome to my show Kismat cards. और मैं आ गई हूं लेके कि आपके नेक्स्ट 24 आवर्स कैसे जाने वाले हैं, यानी कि आपका आज का दिन कैसा जाएगा। सो आइए स्टार्ट करते हैं हम अपनी पहली राशि से जो कि है मेष राशि। लेट्स सी कि मेष राशि वालों के लिए क्या मैसेज है, यानी कि एरीज के लिए क्या मैसेज है। ओके, सो मेष राशि वालों के लिए आई डू फील आप एक ऐसे पर्सन से डील करने वाले हो नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में, या आप प्रेजेंटली डील कर रहे हो जो हो सकता है आपसे एकदम ऑपोजिट हैं, ठीक है। ये पर्सन बिल्कुल भी आपके जैसे you know match नहीं करते। अगर आप इंट्रोवर्ट हो तो ये पर्सन एक्सट्रोवर्ट हैं, आप एक्सट्रोवर्ट हो तो ये पर्सन इंट्रोवर्ट है। तो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा ऑपोजिट एनर्जीज़ हैं, but at the same time कहीं ना कहीं ये एक ऐसे पर्सन है जो आपको कॉम्प्लीमेंट भी बहुत अच्छे से करेंगे, ठीक है। Like this is a person जो आपको बहुत अच्छे से कंप्लीट करेंगे, उस टाइप की एक एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। एंड कुछ लोगों के लिए आई ऑल्सो फील कि आपको थोड़ा सा अपनी मैस्कुलिन एनर्जी में आने की नीड है। जो लोग अपना काम खुद का करने का सोच रहे हैं, आप खुद का अपना कुछ क्रिएट करना चाहते हो, तो थोड़ा सा you know public में आना, थोड़ा सा स्पॉटलाइट में आना, थोड़ा सा हाईलाइट में आना, वो कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आप अपनी कोई लॉन्ग टर्म विश को पूरा करना चाहते हो तो। लेट्स सी वृषभ राशि वालों के लिए क्या मैसेज है। सो, वृषभ राशि वालों के लिए we have ten of swords, strength and the sun का कार्ड आया है। तो कहीं ना कहीं आप अपने पास्ट को लेट गो नहीं कर पा रहे हो। कोई एक ऐसी पास्ट की सिचुएशन है जो कहीं ना कहीं आपको बहुत ट्रिगर कर रही है, जो आपको बहुत ज़्यादा बॉदर कर रही है, लेकिन यूनिवर्स आपको एक ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि अब वो अच्छे दिन आपके आ गए हैं, ठीक है। वो पॉजिटिव डेज आ चुके हैं आप लोगों की लाइफ में, अपॉर्चुनिटीज़ आपके डोर पे नॉक कर रही है। So why do you have to go into the past? आपको वो पास्ट वाली जो कंडीशनिंग है, ठीक है, वो पेन वाला जो एक फेज़ था आपका, वो अब आपका ख़त्म हो चुका है, तो उसको आपको दिमाग से भी निकालने की नीड है। ओके, लेट्स सी जेमिनाई के लिए यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए क्या मैसेज है। सो, मिथुन राशि वालों के लिए आई डू फील कि पहली चीज़ तो ये कि आप में से कुछ लोग जो हैं थोड़ा सा या तो आपको ऐसा लग रहा है कि अगर आप किसी के साथ नो कॉन्टैक्ट जोन में हो तो ये पर्सन कहीं ना कहीं आपसे दूर होते जा रहे हैं, ओके। या फिर आ, कुछ लोगों के लिए मुझे एक ये भी एनर्जी दिख रही है कि चाहे ये पर्सन आपसे दूर हो रहे हैं या नहीं, बट आपकी एक अपनी जर्नी स्टार्ट हो रही है, अपनी एक हर्मिट फेज़ वाली जर्नी स्टार्ट हो रही है। आप अपने आप के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाहोगे, अपनी चीज़ों पे रिफ्लेक्ट करना चाहोगे, इंट्रोस्पेक्ट करना, थोड़ा स्लो अप, अपने आप में से कुछ लोग ऐसे भी हो जो ना अपनी अप्रोच को लेके बहुत स्लो हो या बहुत स्लो रहे हो किसी पर्सन को लेके, इतना ज़्यादा एक्शन ओरिएंटेड नहीं रहे हो, तो इस चीज़ के ऊपर भी आप लोग रिफ्लेक्ट करते हुए दिख रहे हो। ओके, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है कर्क राशि। सो, कर्क राशि वालों के लिए आया है फोर ऑफ स्वॉर्ड्स। काफ़ी स्वॉर्ड्स वाली एनर्जी है। आप में से कुछ लोग हो सकता है केप्रिकॉन, वर्गो या टॉरस के साथ डील कर रहे हो। दूसरा मैसेज जो मुझे यहाँ पे मिल रहा है वो ये है कि पहला तो ये कि आपके एंसेस्टर्स जो हैं, क्योंकि अब पितृपक्ष का भी टाइम स्टार्ट हो गया है, तो हो सकता है कि आपको कोई ड्रीम आए अपने एंसेस्टर्स को लेके। आपके जो एंसेस्टर्स हैं वो हो सकता है आपको कोई मैसेज डिलीवर करना चाहें और ये मैसेज हो सकता है कि आपकी अबंडेंस से रिलेटेड है। कहीं पे आपके कोई फाइनेंशियल ब्लॉकेजेस आ रहे हैं, कोई अबंडेंस में कोई कमी हो रही है, कोई डिलेज हो रहे हैं, तो आपको इस चीज़ की गाइडेंस मिलेगी अपने सपने के through from your own ancestors. ठीक है, अब ये हर किसी के लिए मैसेज नहीं होगा, बट ये मुझे कुछ पर्टिकुलर लोगों के लिए मैसेज बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है। और कुछ लोगों को आ, मुझे I do feel कि अगर आपने कोई पैसे निकाल के रखे हुए थे या you know कोई आपने कुछ बोला हुआ था बट वो चीज़ नहीं हुई है, तो वो चीज़ करने की नीड है आपको। कोई अनफिनिश्ड बिजनेस जो है उसको कंप्लीट करने की नीड है। Let's see लियो के लिए, यानी कि सिंह राशि वालों के लिए क्या मैसेज है। सो, सिंह राशि वालों के लिए एक विक्ट्री आप लोगों की लाइफ में डेफिनेटली आती हुई दिख रही है। दो I do feel कि जिस तरीके से आप कोई सक्सेस चाहते थे, जिस uh, तरीके से, जिस वे से आप ये विक्ट्री चाहते थे, उस तरीके से शायद से आपको ना मिले, या जितने शॉर्ट टर्म में आप चाहते थे, जितना जल्दी आप चाहते थे उस तरीके से ना मिले। तो कुछ ऐसे आइडियाज़ हो सकते हैं जिनसे आपको मूव ऑन करना पड़ेगा, आपको कुछ नए आइडियाज़ को अपनाना पड़ेगा, कुछ नए आइडियाज़ को लेके अडाप्ट करना पड़ेगा अपने आप को। It's like victory आपको जो चाहिए वो आपको मिलेगी, बट वो कैसे चाहिए वो यूनिवर्स डिसाइड करेंगे। Okay, it's that kind of energy. Let's see कन्या राशि वालों के लिए क्या मैसेज है। सो, कन्या राशि वालों की अगर मैं बात करूं तो द मून का कार्ड आया है, एम्परर का कार्ड आया है एंड स्टार का कार्ड आया है। हो सकता है कि आपके जो पर्सन हैं वो किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं और इस चीज़ को लेके आपके सामने एक रेवलेशन होगा, इस चीज़ को लेके हो सकता है आपके सामने कोई ट्रुथ आए। कहीं कहीं पे मुझे एक ये सिचुएशन भी लग रही है कि या तो आपकी लाइफ में या अगर किसी की लाइफ में कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन रही है तो वो सिचुएशन हील होती हुई दिख रही है। ओके, uh, कुछ लोगों को आ, मुझे ऐसा भी लग रहा है, यहाँ पे द मून का कार्ड आया है जो मदर का कार्ड होता है, समहाउ आपकी जो सक्सेस है आ, वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा रिलेटेड है कि आप अपनी मदर को कैसे ट्रीट करते हो। ठीक है, कहीं ना कहीं या तो कुछ आपकी जर्नी में एक ब्लॉक आ रहा है जहाँ पे या तो आपने अपनी मदर को सही से ट्रीट नहीं किया या आपको अपनी मदर को ठीक से ट्रीट करना चाहिए। कोई एक ऐसा बॉन्ड है जो हीलिंग मांग रहा है। ओके, लेट्स सी हमारी अगली राशि जो कि है वृश्चिक राशि। सो, वृश्चिक राशि वालों के लिए ace of pentacles, king of cups and the hanged man का कार्ड आया है। सो, वृश्चिक राशि वालों के लिए It's time to step into water, ठीक है। मतलब कि अपने वाटर एलिमेंट जो होता है वो हमारे इमोशंस को सिग्निफाई करता है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं कोई एक ऐसे इमोशनल सिचुएशन है जिससे आप भागने की कोशिश कर रहे हो। तो यहाँ पे आपको मैसेज ये दिया जा रहा है कि आपको इमोशनल होने की नीड है, आपको अपने इमोशंस पे टैप करने की नीड है, अपने इमोशंस को एक्सेप्ट करने की और फेस करने की नीड है, तब जाके आपको वो नया परसेप्शन मिलेगा। क्योंकि कोई एक ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे आप बार बार अपने लॉजिक को यूज़ करते हो, बार बार अपने इंटेलेक्ट को यूज़ यूज़ करते हो और जो वेज आपको अपनाने चाहिए उसको आप साइडलाइन कर देते हो या आप वहाँ से एस्केप कर जाते हो। बहुत ही रनिंग वाली एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है, जो सिर्फ एस्केप करना जानते हैं, फेस करना नहीं जानते। तो वहाँ पे यूनिवर्स आपको बोलना चाह रहे हैं that it's high time that you start facing your own emotions. Okay, let's see तुला राशि के लिए क्या मैसेज है। सो, तुला राशि वाले जो हैं, थोड़ा सा हो सकता है कि आपको अपनी ज़िद पे एक कंट्रोल रखना पड़े। कोई एक ऐसी सिचुएशन मुझे दिख रही है स्पेशली रोमांटिक रिलेशनशिप में, जहाँ पे आ, हो सकता है आप काफ़ी ट्रिगर्ड फील कर सकते हो, चिड़चिड़ापन होना, you know irritated feel करना। लेकिन इधर ही आपको थोड़ा सा सेल्फ कंट्रोल की नीड पड़ सकती है नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में। अपने पार्टनर के साथ किसी भी बात पे झगड़ा हो सकता है या कुछ भी। और साथ में मुझे ये भी लग रहा है कि एक छोटा सा फेज़ है, एक कार्मिक फेज़ है, जहाँ पे कुछ पास्ट लाइफ के कर्मास हैं जो सामने आए हुए हैं, तो इनको रिलीज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और वो रिलीज़ कैसे होगा कि आप इन सिचुएशंस पे इतना ज़्यादा रिएक्शन ना दो। इन सिचुएशन पे कोई आप रिएक्शन दोगे तो आप अपनी दूसरी कार्मिक साइकिल को स्टार्ट कर दोगे। इसलिए जो हो रहा है उसको होने दो एंड करेज लगा के just let the situation pass. Let's see धनु राशि के लिए क्या मैसेज है। सो, धनु राशि वालों के लिए we have ace of wands, we have five of wands and we have wheel of fortune. तो सैजिटेरियस के लिए I do feel कि आपके करियर में अगर कोई स्ट्रगल चल रहा था, कोई करियर में ऐसा था, कोई पर्सन जो you know आपकी पोजीशन लेना चाह रहे थे, आपकी जॉब को कहीं ना कहीं थ्रेट था, आपके सर्वाइवल को लेके कोई थ्रेट था, तो वो चीज़ यहाँ पे ख़त्म होती हुई दिख रही है। ओके, आपके फेवर में चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। दो I do feel कि आप में से कुछ लोगों को अपनी बैटल्स को भी बहुत वाइजली चूज़ करने की नीड है। I think आप अपने ऑफिस पॉलिटिक्स हो या कोई भी काम अगर आप कर रहे हो अ, अपने करियर में, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं आप ऐसी सिचुएशंस में जानबूझ के चले जाते हो जहाँ पे आपको पता है कि कोई उसका सोल्यूशन नहीं है, कोई उसका रेजोल्यूशन नहीं होने वाला, तब भी out of drama, out of entertainment, out of gossip आप उन चीज़ों में पार्टिसिपेट करते हो। सो if you want कि डेस्टिनी आपके फेवर में हो तो इन चीज़ों में पार्टिसिपेट करना बंद करो। Let's see Capricorns के लिए यानी कि मकर राशि वालों के लिए क्या मैसेज है। सो, मकर राशि वालों के लिए I do feel कि आपके पास एक स्टेबिलिटी आती हुई दिख रही है। कुछ लोगों के लिए I would say कि ये कोई कोर्स हो सकता है, ठीक है, आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है जहाँ पे आप कहीं आगे पढ़ाई करना चाहो, कोई डिग्री हासिल करना चाहो, और हो सकता है आपको डर लगे कि ये क्या सही टाइम है करने का या नहीं है, क्योंकि आप में से कुछ लोग या तो थर्टीज़ में हो या लेट ट्वेंटीज़ में हो, जिसकी कुछ लोग अर्ली फोर्टीज़ में भी हो सकते हैं, जहाँ पे आपको लग सकता है कि ये करूँगा या करूँगी तो ऐसा तो नहीं है कि मैं अपना टाइम वेस्ट कर दूँ या कुछ भी। तो आपको वो कॉलिंग आ रही है कि आपको अपनी स्टडीज़ को आगे बढ़ाना चाहिए, जो ऐसा कुछ फेस कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट आती हुई दिख रही है, जहाँ पे आपको हर तरह की स्टेबिलिटी मिलती हुई दिख रही है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, इमोशनल स्टेबिलिटी और what ever it may be. तो वहाँ पे आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा इंटिमिडेटेड फील कर सकते हो, आप थोड़ा सा नर्वस फील कर सकते हो, डिफेंसिव फील कर सकते हो। So you have to drop your guards. Let's see हमारी अगली राशि जो कि है कुंभ राशि। सो, कुंभ राशि वालों के लिए ओके, आप में से कुछ लोग आ, मुझे ऐसा लग रहा है या तो आपने किसी को डिसअपॉइंट किया है, किसी का दिल तोड़ा है, या किसी ने आपका दिल तोड़ा है। तो जो भी सिचुएशन है, चाहे आप हो या किसी और ने किया है, अगर आप हो तो आपको इस रिलेशनशिप को मेंड करने की नीड है, ठीक है। आपको कुछ चीज़ों के ऊपर वर्क करने की नीड है, आपको एक रिलेशनशिप पे, एक पर्सन पे और एफर्ट्स डालने की नीड है, because कहीं ना कहीं जितने भी आपने एफर्ट्स डाले थे वो कम थे। और अगर ये कोई और पर्सन है जिन्होंने आपको डिसअपॉइंट किया है बहुत ज़्यादा, तो ये पर्सन आपकी लाइफ में वापस से एफर्ट्स डालते हुए दिख रहे हैं। रिकन्सिलिएशन की एनर्जीज नहीं है, बट कहीं ना कहीं एक रिस्क टेकिंग एनर्जी है, ओके, कि मैं कुंभ राशि वाले इंसान के पास जाऊंगा या जाऊंगी, नो मैटर क्या उसका रेपुकशन होगा, क्या आउटकम होगा, but I want to give my best. So यही सेम सिचुएशन आपकी भी हो सकती है। लेट्स सी मीन राशि वालों के लिए क्या मैसेज है। So we have two of wands, we have we have three of wands and we have the world. सबसे पहली चीज़ तो ये कि आप लोगों के पास आने वाले टाइम में कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, या तो चेंज ऑफ जॉब या फिर change of position, change of location, इस टाइप का मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में कोई एक ऐसा एडवेंचर आ सकता है जहाँ पे आपके पास चॉइस होगी मूव करने की या ट्रैवल करने की या कुछ ऐसा। तो उस चॉइस को आपको यूनिवर्स बोल रहा है आपको डेफिनेटली लेना है। कोई एक ऐसी सिचुएशन आती हुई दिख रही है जहाँ पे आपकी लीडरशिप जो स्किल्स हैं वो बाहर आएंगी, ओके, आपके अंदर का जो लीडर है वो बाहर आएगा, आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़ बाहर आएंगी। अब या तो वो किसी अपॉर्चुनिटी के थ्रू हो सकता है या फिर चेंज ऑफ लोकेशन हो सकता है। लोकेशन का यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले दिख रहा है। So that was your reading and I hope it helps. I will see you next time. Bye bye, take care.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।